ऑलरेडी है तो हमारे पास ऑलरेडी नाप पड़ा हुआ है विक्रांत का, एक और बना के दे देंगे, तीन तो हो ही जाएगा यहाँ पर। देखिए, डर भी ज़रूरी होता है, संख्या बहुत मायने रखती है। कोई कहेगा, पाकिस्तान के पास कितना एयरक्राफ्ट करिए? एक को नहीं। चाइना के पास अभी फ़िलहाल एगो है, एगो बन रहा है 2030 तक दस गो कर लेगा। अरे, दस गो कर लेगा, और 2030 तक हम लोग मॉडले बनाएँगे। तब तक इसी को छाप के रख दीजिए, हमारे इंजीनियर क्या खाली बैठे रहेंगे सब 2030 तक? और हम तो कहते हैं कि भाई एयरक्राफ्ट कैरियर में बहुत खर्चा आता है। एक जहाज़ खरीदो, उसके ऊपर हेलीकॉप्टर अलग से खरीदो, उसके ऊपर मतलब एयरक्राफ्ट लड़ाकू जहाज़ अलग से खरीदो, उससे अच्छा है कि हम लोगों को एक आइलैंड बना लेना चाहिए आर्टिफिशियल। देखिए, हमारे पास ऑलरेडी जो है, यहाँ पर हमारा ये अंडमान निकोबार है, यहाँ हमारी नेवी ऑलरेडी डिप्लॉयड है, यहाँ रडार एयरपोर्ट वगैरह सब है, यहाँ लक्षद्वीप में है। तो भारत को क्या करना चाहिए कि हम लोग को यहाँ पर एक और से अलग से आइलैंड बना दीजिए, एक यहाँ बना दीजिए। ये क्या करेगा, ये पूरे एरिया को कंट्रोल कर लेगा, ये पूरे एरिया को कंट्रोल कर लिया, यहाँ ऑलरेडी हमारा अंडमान निकोबार पूरा कंट्रोल कर लिया, चाइना घुसो सा शुरू तो नहीं यहाँ पर, और एक हम लोग को यहाँ बना लो और एक इस साइड बना लीजिए। ये हमारा लक्षद्वीप है, ये पूरे बॉर्डर को कंट्रोल कर लेगा। यहाँ एक आइलैंड बना लेते हैं इंटरनेशनल बॉर्डर में, कौन चिल्लाने आएगा? चाइना बोल बनाइए ले, कौन इधर कोई है ही नहीं चिल्लाने वाला यहाँ पर। पाकिस्तान चिल्लाएगा, उसको चिल्लाने दीजिए यहाँ पर। ये एरिया से यहाँ कंट्रोल कर लेंगे, एक आइलैंड इधर बना देंगे, चाइना ने यहाँ जिबूती में बना रखा है, कंट्रोल हो गया, खत्म कहानी। अब जो हमारे बचे सब विक्रांत वगैरह, उसको छुट्टा साड़ की तरह टहलने दीजिए कि तुम टहलो जी भाई, इधर कोई दिक्कत नहीं है। और इस आइलैंड पे कोई झमेला नहीं ना होता है, आपको टेंशन फ्री है, आपका इतना एरिया आपको देखिएगा तो ये एरिया सेफ़ हो गया, ये एरिया सेफ़ हो गया। अब इस आइलैंड को ना इसको दुश्मन के बम गिराने से झमेला है। अब भाई जहाज़ पे बम गिराएँगे डूब जाएगी, थोड़े गिरेगा, जहाँ बम गिरेगा वहीं कुछ हल्का सा डिस्टर्ब होगा। और आप यहाँ पर पूरा रडार फिट कर लीजिए, आर्मी के रहने का जगह बना दीजिए, हर चीज़ बना सकते हैं। और इसमें कम खर्चा है और सिंगल इन्वेस्टमेंट है, एक बार बनाइए, इसका कोई एक्सपायरी डेट नहीं है। जहाज़ का तो एक्सपायरी डेट हो जाता है, वहाँ पे उसको फ्यूल चाहिए, डीजल चाहिए, बैटरी चाहिए, जनरेटर चाहिए, ये चाहिए, इसके लिए कोई दिक्कत नहीं। उसके लिए साइज़ मायने रखता है, साइज़ बड़ा नहीं होना चाहिए, इसमें पूरा बनाइए, यहाँ पर पूरा हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं, कम खर्चा में आ जाएगा। तो हम तो कहते हैं कि इस साइड आइलैंड से कवर करके, इस साइड आइलैंड से, और दो को यहाँ पे तीन गो लेते ही एगो सर्विसिंग होगा, दो गो छुट्टा सांड की तरह घूमेंगे सब। आप क्या सोचते हैं कि क्या हमें आइलैंड पे वर्क करना चाहिए कि नहीं? क्योंकि इतना बड़ा जो एयरक्राफ्ट कैरियर है, ये एक मिसाइल भी अगर इस पे बढ़िया से हिट कर जाएगा तो रिस्क है। हालाँकि मिसाइल को ये हिट होने नहीं देता, इसमें बहुत सारे सिस्टम लगे हुए हैं। अब पाकिस्तान क्या क्या कहना है, देखिए ये सब साले सब पूरा बैल है सब। अब हमारा जो विक्रांत है, तो विक्रांत की कॉस्टिंग जोड़ दीजिएगा, उसके ऊपर मिग 29 के जो 36 जहाज़ आएँगे उनकी कॉस्टिंग जोड़िएगा, उस पर 10 हेलीकॉप्टर आएँगे उसकी कॉस्टिंग जोड़िएगा, उसके साथ जो पूरा बैटल ग्रुप चलेगा उसका कॉस्टिंग, उस पर चौसठ बराक मिसाइल जुड़ेंगे उसकी कॉस्टिंग जोड़िएगा, तो मोटा मोटी 12 बिलियन डॉलर पड़ेंगे। और पाकिस्तान के पूरे तीनों सेनाओं को मिला दीजिएगा, थल सेना, वायु सेना, जल सेना, नौ सबको, तो ग्यारह बिलियन डॉलर का बजट है। सोच रहे उनके पूरे बजट से ज़्यादा हम लोग का एगो जहाज़ है। तो ये क्या करे सब? तो इन्होंने चाइना से, चाइना इनको ठग दिया। अरे बैल कहीं का। चाइना ने कहा, हमने एक मिसाइल बनाया है। मिसाइल का नाम है सी एम फोर हंड्रेड। ये मिसाइल जाके मार देगा विक्रांत को। इन गधों को इन्होंने बताया ही नहीं कि इस मिसाइल में गाइडेंस सिस्टम उन्होंने दिया ही नहीं है। अब विक्रांत अपना जगह बदल देगा तो ये वहीं जाके गिर जाएगा। पूरी तरह से लोल है सर। इनको दे दिया है, कितना दिया है? साठ गो। जबकि इन गधों को कुछ पता ही नहीं है कि INS Vikrant जो है चौसठ गो बराक एट मिसाइल रखता है। ये बराक एट मिसाइल इजराइल का बना हुआ, इंडिया इजराइल मिल के बनाए हैं सब, और आयरन डोम जो इजराइल ने गाजा के रॉकेटों को मार देता है ना, उसका बाप है ये। आयरन डोम की तो क्षमता दस किलोमीटर होता है, इससे डेढ़ सौ किलोमीटर मारेगा, और उसके आगे ही कह रहा है कि हम फेंकेंगे मर अरे यार, इस अगर विक्रांत चुपचाप अपना लंगर गिरा के ब्रेक मार देगा ना तो तुम्हारा मिसाइल पानी में गिरेगा। और तुम्हारा जे एम सेवेंटीन एक लड़ाकू जहाज़ दुए को लेकर उड़ सकता है, और इसके ऊपर हमारे विक्रांत के ऊपर ऑलरेडी फाइटर जहाज़ है, ये जाके उस जहाज़ को मार देंगे तो ना हम मार देंगे यहाँ पर। उसके अलावे 76 एम एम का कैनन लगा हुआ है, तोप से मार के गिराया जा सकता है, या फिर हमारे पास ए के six six hundred sixty machine gun लगे हुए हैं, ये पॉइंट मशीन गन होते हैं, इनको रडार से फिट कर दीजिए, ये जिधर देखेंगे निशाना लगाने की ज़रूरत नहीं, रडार से देख के मार देते हैं वहाँ पर, लेकिन ना ये मार के गिरा देंगे हमारे विक्रांत को। इन ससुरों को कुछ अते पते नहीं है यहाँ। I hope आप विक्रांत के सारे एवियोनिक्स और रडार सिस्टम को समझ गए होंगे। आपकी क्या राय है, भारत को केवल एयरक्राफ्ट कैरियर पर डिपेंड रहना चाहिए कि साथ साथ इसके पैरेलल आइलैंड पर भी डेवलप करना चाहिए, क्योंकि चाइना ने आइलैंड्स को मिलिट्री आइलैंड बना रखा है, दुबई ने तो आइलैंड पर पूरा शहर ही बसा रखा है। यूपीएससी या स्टेट पीसीएस के एग्ज़ाम में मेंस में आप देखेंगे साइंस एंड टेक के पोर्शन में एक क्वेश्चन ऐसे ज़रूर रहते हैं टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, तो ये अभी करंट का है तो ये अक्सर पूछने की संभावना भी है। और बीपीएससी का तो नोटिफिकेशन भी दिसंबर में एग्ज़ाम भी है, दरोगा, सीडीपीओ, बीपीएससी लाइन से सबके एग्ज़ाम है, इसके बैचेज भी बहुत जल्दी आने वाले हैं। सत्रह अगस्त से क्लास भी खुल जाएगा और बैच जैसे आएँगे तो हम आपको उसका इन्फॉर्मेशन दे देंगे, उसके बैच कब आते हैं। और आप सभी लोग को पंद्रह अगस्त की ढेर सारी शुभकामनाएं, मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में। जय हिंद।